क्या anusha dandekar को आ रही है karan kundra की याद? यानी कि karan kundra की एक्स गर्लफ्रेंड कर रही है करण को मिस। आखिरकार उनके इस सार्कास्टिक पोस्ट का क्या है मतलब, चलिए आपको बताऊंगी इस पोस्ट के बारे में इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें, स्निग्धी स्निग्धा के नाम से मौजूद हूँ मैं। अब आप सभी को बता दूं कि लगातार karan kundra की एक्स गर्लफ्रेंड को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं चल रही हैं, खास तौर पर उनके सार्कास्टिक पोस्ट के को लेकर। जब भी वो कुछ भी पोस्ट शेयर करती हैं उसे काफ़ी ज़्यादा रिलेट कर दिया जाता है करण के साथ। और ऐसे में आपको पता है इन दिनों करण अपने लव स्टोरी किस में यानी कि तेजस्वी प्रकाश के साथ, अपनी लविंग पार्टनर के साथ काफ़ी बिजी चल रहे हैं, उनके साथ काफ़ी क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं। और वहीं अब आपको बता दूं कि वहीं साथ ही साथ जिधर बात करें अगर करण की एक्स की, तो करण की एक्स anusha dandekar के सार्कास्टिक पोस्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं हैं और वो काफ़ी ज़्यादा वेल वायरल होती रहती हैं उनके पोस्ट। अब ऐसे में फाइनली anusha dandekar ने एक पोस्ट शेयर किया है जिसमें उन्होंने लिखा है, why do loving people, the why do the people whom we love are always far away from us। यानी कि जिनको हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं वो हमसे दूर हो जाते हैं और वो हमसे दूर होते हैं, आखिर ऐसा क्यों? वाकई देखा जाए तो करण और अनुषा की अगर लव स्टोरी की बात करें तो वाकई में anusha dandekar karan kundra को बेशुमार और बेइम्तिहा प्यार करती थी। अक्सर इनके प्यार के काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं चलती रहती थी हर जगह। साथ ही साथ इनके लव स्कूल में इनकी बॉन्डिंग की भी काफ़ी ज़्यादा हमें अमेजिंग सी स्टोरी देखने को मिली थी, क्योंकि इनका बॉन्ड हमें लव स्कूल के ज़रिए काफ़ी पता लगता था। लेकिन ऐसे में फाइनली अब इनकी मिसअंडरस्टैंडिंग्स की वजह से और जैसा अनुषा ने कहा कुछ, अ, वेल मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से दोनों के बीच डिफरेंसेस क्रिएट हुए और फाइनली दोनों हो गए सेपरेट। लेकिन अब यहाँ पर anusha dandekar का ये पोस्ट कि आखिरकार जिसे हम प्यार करते हैं वो हमसे दूर हो जाते हैं, जो जिनको हम प्यार करते हैं वो हमसे दूर क्यों हो जाते हैं, कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन मार्क सा दिमाग में स्ट्राइक कर रहा है। इसका मतलब क्या ये है कि अनुषा को आ रही है करण की याद, और वाकई में अनुषा तो करण से बेइंतहा प्यार करती थी और करण उनसे दूर हो गए। तो ये पोस्ट इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं karan kundra के साथ ही कोरिलेट कर रहा है। हालांकि अनुषा ने कहीं भी करण को टैग नहीं किया है, लेकिन ये इनडायरेक्टली सा करण से रिलेट करता हुआ नजर आ रहा है। वेल, क्या कहना चाहेंगे आप? क्या आपको भी लग रहा है कि anusha dandekar ने जो ये स्टेटस शेयर किया है इससे ये जाहिर हो रहा है कि अनुषा को आ रही है करण की याद? कमेंट सेक्शन में अपने रिएक्शंस जरूर शेयर करें। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।